जब जानवर एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो रहे होते हैं तो उनके बीच में किस नहीं होती, इस बात का ख्याल रखिएगा दोस्तों। प्रजनन क्षमता पुरुषों में है, स्त्रियों में है और प्रजनन क्षमता जानवरों में भी है, बस उसे फोर प्ले नहीं आता, उसे किस नहीं आता, आ, उसे पता ही नहीं कैसे कहते। इसीलिए जो किस है ना वो हम इंसान ही कर सकते हैं और किस के माध्यम से ही आप अपनी माशूका को ये बता सकते हैं कि वो आपके लिए कितनी कीमती है। lip kiss के बिना आपकी जो रोमांस वाली लाइफ है ना वो टोटल अधूरी है। lip kiss हमेशा पॉसिबल नहीं है, लेकिन किस तो पॉसिबल है ना। जो इंसान अपनी लव लाइफ में किस का इस्तेमाल ज़्यादा करता है, यकीनन उसकी पत्नी या उसकी प्रेमिका उससे बहुत खुश रहती होगी और एक इतनी मजबूत बॉन्डिंग होती होगी जिसे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Ayurvedic health Samadhan में। दोस्तों आपको पता है हम प्यार पर कई बार चर्चा कर चुके हैं, हम इंटरनल रिलेशनशिप पे कई बार चर्चा कर चुके हैं, कई बात कर चुके हैं। आज इसी से रिलेटेड एक टॉपिक है lip kiss. जी हाँ, आज हमारी जो बात होगी, आज हम जो आपको वीडियो बना करके दे रहे हैं या जो जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है lip kiss. lip kiss क्यों ज़रूरी है, कितनी गहराई चाहिए इसके लिए, ज़रूरी है भी कि नहीं, lip kiss नहीं है तो इसके बिना रोमांस कैसा है और lip kiss है तो उसके साथ रोमांस कैसा है, आज हम इन्हीं सारी टॉपिक्स पे बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक, कहीं वीडियो छोड़ करके जाइएगा नहीं, क्योंकि आज आपको कुछ नॉलेजफुल ऐसी जानकारी मिलेगी जिस जो आपकी लव लाइफ को एक तड़का देगी, एक रोमांस देगी, एक दिशा देगी। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। First of all, lip kiss क्यों ज़रूरी है? आप में से बहुतों के मन में ये सवाल आता होगा, बहुतों के मन में ये बात आती होगी कि आ, हम मतलब आप पहुँचे और आपने उसे देखा, उससे बातचीत शुरू की, रोमांस आपके बीच में शुरू हो गया। कई लोग lip kiss को बिल्कुल वरीयता नहीं देते, बिल्कुल महत्व नहीं देते। लेकिन दोस्तों आपको पता है लड़की बहुत सॉफ्ट होती है, दिल से बहुत सॉफ्ट होती है, अंदर से बहुत सॉफ्ट होती है। आप लोग क्या होते हो, आप बाहर से बहुत स्ट्रांग दिखते हो, बहुत रफ एंड टफ, बहुत हार्ड, अंदर से आप काफ़ी वीक होते हो। लेकिन लड़कियां दिल से बहुत सॉफ्ट होती हैं, उन्हें ना बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें खुश नहीं करती, उन्हें बहुत छोटी छोटी चीज़ें खुश करती हैं, बहुत छोटी छोटी चीज़ें। इवन उनके लिए कॉफ़ी बना करके लेके आना, यार आज सर दर्द हो रहा है, थोड़ा सा सर पे तेल की मालिश कर देना, अपनी बातों में मेरी जान तुम तो मेरे लिए ये हो ये कह देना, नकली नहीं, पकड़े जाते हैं नकली वाले में, असली बातें कर रही हूँ। और जो इंसान, मैं आपको एक गारंटी के साथ एक बात बता सकती हूँ, जो इंसान अपनी लव लाइफ में किस का इस्तेमाल ज़्यादा करता है, यकीनन उसकी पत्नी या उसकी प्रेमिका उससे बहुत खुश रहती होगी और एक इतनी मजबूत बॉन्डिंग होती होगी जिसे तोड़ पाना किसी के बस की बात नहीं होती होगी। लेकिन इसके लिए lip kiss को अपनी जो आपकी लव डायरी है ना उसमें संभाल के रखना पड़ेगा। आपके लव मोमेंट्स हैं उसमें ज़रूर इसको महत्व देना पड़ेगा। lipkiss के बिना आपकी जो रोमांस वाली लाइफ है ना वो टोटल अधूरी है। lipkiss हमेशा पॉसिबल नहीं है, लेकिन किस तो पॉसिबल है ना। कभी किसी बहाने से उनके हाथों पे किस करना, उनके माथे पे किस करना, उनके गाल पे किस करना, उनके कंधे पे किस करना, उनकी गर्दन पे किस करना, ये तो बहुत ज़रूरी है ना। अब lipkiss तो टोटल वहाँ से रोमांस जाग जाता है, इसलिए भी ज़रूरी है। lipkiss इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप डायरेक्ट तो कुछ कह नहीं सकते, आप अपने मुंह से हर बार I love you तो बोलेंगे नहीं, क्योंकि I love you हर बार अजीब भी लगता है सुनने में, प्यार है, और उसे जताने के लिए आपको lipkiss से बेहतर और कौन सा मोमेंट मिल सकता है। किसी किसी बहाने से जब भी आप उन्हें किस करेंगे, और किस में जब आप पूरी गहराई से ऐसे किस करते हो कि हाँ पूरी दुनिया भूल जाते हो, सुध-बुध खो बैठते हो ना, तो वो एक पल बहुत खूबसूरत होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उनके अटेंशन के लिए आपको किस को महत्व देना बहुत ज़रूरी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, उनमें सम्मान की भावना और सुरक्षा की भावना आपकी किससे ही आती है। तीसरी चीज़, lipkiss प्यार की शुरुआत के लिए सबसे बेहतर तरीका है। आ, क्योंकि देखिए, हम अगर दोस्त हैं तो हम दोस्त के गाल पे भी किस कर लेते हैं, दोस्त है तो हम कभी ऐसे यार चल हाथ लगा लिया, ऐसे मतलब हैंडशेक कर लिया और यूं ऐसे आधे पे गले लगे और चल देते हैं। lipkiss तो हम दोस्तों को नहीं कर सकते ना। आ, बिना किस के जो आपकी लव लाइफ है ना वो काफ़ी अधूरी सी रहती है। अधूरी इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि जानते हैं किस आप दोनों के बीच की बॉन्डिंग को और ज़्यादा मजबूत बनाती है। और जिस रिश्ते में किस नहीं, वो लगता है यार बस बेमानी सा है, ठीक है काम चल रहा है चल रहा है। दरअसल प्यार का एहसास ही किस से होता है। अगर आपको किस करना आ गया, किस कहाँ करना है, कैसे करना है, कितना करना है, कितनी शिद्दत से करना है, और ऐसा नहीं कि आप एक बोझ सा उतार रहे हो, वो समझ में आ जाता है दोस्तों। तो आपको किस पर पूरा कंसंट्रेशन करना है। अगर आप अपनी लव लाइफ को बॉन्डिंग वाला बनाना चाहते हैं, बहुत प्यार करते हैं अपने हमसफ़र को और उसे ज़िंदगी से जाने नहीं देना चाहते हैं, तो उन्हें ये एहसास कराते रहिए कि हाँ आ, मेरे चुंबन में इतनी शक्ति तो है कि मैं तुम्हें खींच सकता हूँ और तुम मुझे भूल नहीं पाओगी। इसलिए किस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये फर्स्ट सेकंड टॉपिक था। थर्ड टॉपिक में ये है ना दोस्तों कि हालांकि ये आ, पश्चिमी सभ्यता की देन है, ये एक बहुत बड़ा सच है कि ये एक पश्चिमी सभ्यता की देन है। कई जगह तो लोग welcome, विदेशों में क्या करते हैं लोग welcome ही इस तरीके से करते हैं कि हाँ भाई एक दूसरे को किस करके welcome करते हैं, लेकिन वो जो welcome का तरीका है वो दूसरा है। और ये जो हम जिस तरीके से हम किस कर, करते हैं, हम बात कर रहे हैं प्यार के एहसास वाले किस की। जहाँ चुंबन है, जहाँ किस है, वहाँ रिश्ते में मजबूती और गहराई है। आपको खुद पता चलेगा दिन में यदि आपके हमसफ़र आपको तीन बार चार बार किस करते होंगे और एहसास कराते रहते होंगे अपने प्यार का, कि तुम मेरे लिए ये हो, बहुत कीमती हो, ऐसा है वैसा, वो प्यार समझ में आ जाता है कि हाँ कितनी शिद्दत से किया जा रहा है, कितना, कितनी गहराई से किया जा रहा है। तो आप ये समझ लीजिए कि किस का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा, किस बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है आपके रोमांस का। किस आपकी ज़िंदगी से जाना नहीं चाहिए। बिना किसके आप रोमांस की कल्पना भी नहीं कर सकते। अगर है तो वो सिर्फ बेमानी है, वो सिर्फ बेमतलबी है, वो फिर ऐसा है कि हाँ भाई चलो भाई निपटा रहे हैं, किसी तरह के टाइम पास वाला काम हो रहा है, ऐसा नहीं है, ऐसा होना नहीं चाहिए। चलिए थर्ड पे हो गए, फोर्थ पे आते हैं। इंसान भी किस करता है और जानवर भी। जब जानवर एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो रहे होते हैं तो उनके बीच में किस नहीं होती, इस बात का ख्याल रखिएगा दोस्तों। प्रजनन क्षमता पुरुषों में है, स्त्रियों में है और प्रजनन क्षमता जानवरों में भी है, बस उसे फोर प्ले नहीं आता, उसे किस नहीं आता, आ, उसे पता ही नहीं कैसे कहते। इसीलिए जो किस है ना वो हम इंसान ही कर सकते हैं और किस के माध्यम से ही आप अपनी माशूका को ये बता सकते हैं कि वो आपके लिए कितनी कीमती है। तो ज़रा सोचिए कि बिना किसके अगर हमारा रोमांस है तो जानवर वाला रोमांस हुआ ना, और आप में से कोई भी नहीं चाहेगा कि वो जानवर वाला रोमांस हो, क्योंकि बिना किसके अगर हम कोई रिश्ता बना भी रहे हैं, रख भी रहे हैं, तो इसका मतलब कि हम बस यूं ही टाइम पास कर रहे हैं। वो चीज़ अच्छी नहीं है। किस बहुत अच्छी चीज़ है, इंसान ही करते हैं। और अगर आपको अपनी महबूबा से बेपनाह प्यार है तो आप अपने शब्दों के बजाय अपने किस के माध्यम से उसका इजहार कर सकते हैं, क्योंकि आप उनसे बेपनाह प्यार करते हैं। आप उनके बिना जी नहीं सकते, उनकी आंखों में आप आंसू नहीं देख सकते, उनके दर्द में आप उनके साथ शिद्दत से खड़े हो। कभी इसलिए तो कहा जाता है ना कि जब भी कभी आपकी प्रेमिका में प्रॉब्लम है, जब कभी उनको तकलीफ़ सी होती है, हालात से बहुत तकलीफ़ में आती हैं, तो आप उनके पास जाते हो, यूं उनको ऐसे पकड़ते हो और चुपचाप एक सीधा सा किस उठाते हो और उनके माथे पे लगा देते हो, और फिर आप उनके बाल सहलाते हो और कहते हो डोंट वरी, मैं हूँ ना। आपका ये एक शब्द, हालांकि आप उनके लिए ताजमहल नहीं बनवा करके दे रहे हो, लेकिन यकीन मानिए अगर आपने ऐसा किया है ना तो आपका ये एक शब्द उनके लिए बहुत बड़ी ताकत लेकर के आता है। वो ज़िंदगी के हर पहलू पे, हर मोड़ पर आपके साथ खड़ी हैं, आपको उतना ही चाहती हैं जितना कि आप उन्हें चाहते हो। और आपका ये शब्द, आपका इस तरीके से प्यार का एक्सप्रेशन, इस, इस तरीके से अगर आप उन्हें एक्सप्रेस करते हो ना, तो आपकी बॉन्डिंग को कोई नहीं तोड़ सकता। किस बेहद अहम हिस्सा है आपके रोमांस का, किसको अपनी ज़िंदगी से कभी जाने न दें। और जितना आप ज़्यादा किस करते हैं, एक दूसरे को प्यार करते हैं, वो उतना ही ज़्यादा आपके प्यार की लंबी उम्र होती है और उतना ही ज़्यादा बॉन्डिंग गहरी होती है दोस्तों। फिफ्थ नंबर पर आते हैं दोस्तों, फोर्थ भी हो गया, चलिए फिफ्थ नंबर पे आते हैं दोस्तों। अब ज़रा उनका पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप देख लीजिए, उनकी नज़रों में किस भी दो तरीके का होता है दोस्तों। एक किस होता है कि <clears throat> हम आए, कुछ नहीं सुझाई पड़ा, हम सबसे पहले सीधे झपट ली और ये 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 ना, वो एहसास करा देता है कि भैया आप बहुत जल्दी में हैं, आपको कहीं भागना है। <laughs> ऐसा कभी मत कीजिएगा। आपको अगर प्यार में गहराई चाहिए, तल्लीनता चाहिए, आत्मीयता चाहिए, रुकिए, ठहरिए, हाथ पैर धोइए अच्छे से, कहीं शांति से बैठ करके एक कप कॉफ़ी या चाय मंगाइए उनसे, वो भी आपके पास बैठते हैं। बातों बातों में अगर आप म्यूज़िक लगा देते हैं टीवी पे, कुछ भी अच्छा सा गाना लगा देते हैं, और फिर जब आप उनके करीब आकर के धीरे धीरे जो स्लो स्लो मोशन वाली किस है ना, वो गहरी है। उस कहते हैं ना, जो चीज़ जितना जल्दी बनती है उतनी जल्दी बिगड़ती भी है। उसी तरीके से ये जो भी आप किसका एक्सप्रेशन उनकी तरफ डालेंगे, उनसे करेंगे ना, स्लोली कीजिएगा, जो भी कीजिएगा, बहुत हार्ड, बहुत फास्ट, बहुत टफ नहीं। इससे चीज़ें बनने के बजाय बिगड़ सकती हैं। हो सकता है आप इतना फास्ट हो जाएं कि वो कहें भैया हमसे दूर ही रहो, तुम्हारा रोमांस हमको नहीं चाहिए। ऐसा मत कीजिएगा। स्लोली स्लोली समझाते हुए आराम से, जितना ज़्यादा आप तसल्ली के साथ उनके करीब जाएंगे, आत्मीयता के साथ, उतना ज़्यादा आपके रिश्ते गहरे होंगे, प्यारे होंगे, गंभीर होंगे। दोस्तों, ये पांच टॉपिक थे जिसमें हमने आपको बताया कि आपकी लव लाइफ में, आपकी रोमांस वाली लाइफ में, आपकी अपनी ज़िंदगी में किस क्यों ज़रूरी है। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी उपयोगी होगी, आपके रिलेशनशिप को स्ट्रांग बनाएगी। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिख करके ज़रूर बताइएगा और आज का ये वीडियो आपके लिए कैसा रहा, आ, कितना उपयोगी रहा, ये भी हमें आपके कमेंट्स के माध्यम से जानना है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और यदि आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं, किसी प्रकार का भी आपके पास सवाल है हमारे लिए, तो कॉल मी फॉर ऐप के माध्यम से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।